नमस्कार NewsLiveMP.com में आपका स्वागत है मैं हूँ दीप्ती चौरसिया आज हम बात करेंगे मद्रप्रदेश के नगरी निकाय चुनाओं के नतीजों की हाला कि अभी 11 सीटों पर ही काउंटिंग हुई है 11 के ही नतीजे आए हैं लेकिन इन नतीजों से बड़ा साफ है कि कॉंग्रेस ने टकर तो दी है लेकिन जादा सीटों पर जीत हांसिल नहीं कर पाई और दूसरी जो सबसे बड़ी गौर करने वाली बात है अगर हम पहले की बात करें तो 2016 में जो पूरे के पूरे 16 नगर निकम थे उसमें बीजेपी का ही कपजा था हाला कि अभी 11 के नतीज 2018 में ब लेकिन अब मेर प्रत्याषी मेर कि एक सिट पे आपका कभ़ा न कहीं न कहीं यह बता रहा है कि मद्रप्रदेश की राजनीती में भीपहार और जीत के समीकरण या पिर कहें कि प्रधेश की राजनीती के जो समीकरण वो बदल रहे हैं में देखें तो 2003 से जो है मद्ध पदेश को जो बाॉडर इलाके हैं वहां पर सपा और बसपा जैसे दल अपनी उपस्थिती दर्ज कराते रहें अगर हम विंद की बात करें तो वहां गौलीय चंबल की बात करें तो वहां अब जो मेयर के नतीजें आए हैं मेयर के नतीजों में सबसे बड़ी बात ये है कि मेयर की वो सीट आपने उस इलाके से जीती है जहां बीजेपी को 2018 के चुलों में बंपर जीत मिली है मतलब कि वहां की जनता ने कॉंग्रिस को पहले ही नकार दिया था और अब उसके बाद उन्होंने बीजेपी को भी छोड़के आपको जो है मेयर की सिट जिता दी आपके खाते में मेयर की वो सिट गई इसका मतलब बड़ा साफ है कि जनता अभी भी नए चेहरू की तलाश में जनता अभी भी नई लीडर्शिप की तलाश में है और दूसरा इंद के अलावा जो नई बात है वो यह है कि OVC की पार्टी की बात करें AIM-IM की बात करें तो बुरहानपूर में जो आपकी AIM-IM की कैंडिडेट थी उसको लगबख 10,000 लगबख 11,000 वोट मिले है और जो बी OVC की कैंडिडेट AIM-IM की कैंडिडेट ने वोट काटे और खंडवा के वार्ड में भी OVC की पार्टी AIM-IM की जीत होई है जबलपूर में भी एक दो वार्ड में उन्होंने जीत दर्ज कराई तो गौर करने लाएक बात यह है कि 2023 में अब कहीं ना कहीं विदानसभा चुन है कि 2023 के विदानसभा चुनाओं में बीजेपी और कॉंग्रेस में हार और जीत का जो समिकरन होगा वो इन छोटे दलों के द्वारा तय किया जा सकता है इन छोटे दलों की उपस्थिती किस तरह से होगी इनकी कैंडिडेट कौन होंगे यही तय करेंगे कि 2023 में अगर यह मै करेंगे करेंगे